अपने लैपटॉप से व्हाट्सएप कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आप अपने यूसी ब्राउज़र में जाएंगे। इसमें जाने के बाद कोई भी मेल आईडी अपनी सेलेक्ट कर लें और इसके बाद गूगल बार में जाके आप सर्च करेंगे व्हाट्सएप वेब बी। इस पर आप ये नीचे वाला सेलेक्ट करेंगे और आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा। इसमें आप व्हाट्सएप वेब पे ये ऊपर ही दे रखा है, इस पे आप डबल क्लिक करेंगे और इसके बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा अपनी स्क्रीन पे। इसके बाद अपना मोबाइल लेंगे, मोबाइल में आप व्हाट्सएप पे जाएंगे और यहाँ पे जो ये तीन डॉट दिखाई दे रही है ऊपर, इस पर क्लिक करेंगे और इसके बाद आप नीचे सेटिंग में आएंगे। सेटिंग में आने के बाद ये आपको क्यूआर कोड दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद इस तरह का दिखाई देगा आपको। इसके बाद एक तरफ माई कोड है, दूसरी तरफ है स्कैन कोड। तो आप स्कैन कोड पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद जो ये आपका क्यूआर कोड लैपटॉप पे दिखाई दिया है, इस पर कंटिन्यू कनेक्ट करके और ये लिंक एड डिवाइस दिया है, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद ये स्कैन करेंगे और ये प्रोसेस होने लगा आपका, इससे कनेक्ट हो जाएगा। थोड़ी देर में आपने देखा ये कनेक्ट हो गया आपका लैपटॉप से। अब आप यहाँ पे आसानी किसी भी मैसेज को पढ़ सकते हैं और उसका रिप्लाई दे सकते हैं। तो ये बहुत ही आसान है और इसे आप बड़ी आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद अगर आप इसे लॉग आउट करना चाहते हैं फिर आप यहाँ पे ये तीन डॉट दिए गए इस पर क्लिक करेंगे और ये नीचे लॉग आउट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके इसे लॉग आउट कर देंगे। तो बड़ी आसानी से आप अपने मोबाइल को कि व्हाट्सएप को उस पर लैपटॉप पे कनेक्ट कर सकते हैं।